दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं भूगोल यानी कि ज्योग्राफी के 700 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम्स में बार बार रिपीट होते हैं। दोस्तों, ये ज्योग्राफी की एक मास्टर वीडियो होगी। मास्टर वीडियो का मतलब है दोस्तों, ये एक घंटे से ज़्यादा की वीडियो होगी। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। और ये सभी एग्जाम के लिए, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, भूगोल से क्वेश्चन जरूर बनते हैं दोस्तों, ज्योग्राफी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। एग्जाम से पहले एक बार देख के जाएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट बेनिफिट मिलेगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में काफ़ी मेहनत लगी है वीडियो को रिकॉर्ड करने में भी और क्वेश्चंस को कलेक्ट करने में भी। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। और अगर आप चाहते हैं ऐसी वीडियो आपको लगातार दिन में दो बजे मिलती रहे, क्योंकि मैं जीके की जो वीडियो है वो दोपहर में दो बजे अपलोड करता हूँ, तो चैनल को भी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और दोस्तों, जो भी स्टूडेंट इन 700 क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में बताएगा तो उसको हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे और ये ऑफर नेक्स्ट फिफ्टीन डे, डेज तक दोस्तों अवेलेबल रहेगा। ध्यान से सुनिएगा, कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ दोस्तों। जो पूरे 700 क्वेश्चन के आंसर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को लाइक करेगा, आपको हंड्रेड रुपीज़ दिए जाएंगे। कैसे दिए जाएंगे वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? First question on your screen, और जल्दी से आंसर बताइए। मैं आशा करता हूं कि आप हर एक क्वेश्चन का आंसर करेंगे और सभी स्टूडेंट करेंगे। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? उनको कहते हैं दोस्तों ग्रह, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? दूसरे क्वेश्चन का भी आंसर आप सभी लोग बताएंगे। और हाँ, आंसर बताने का दोस्तों जो फॉर्मेट रहेगा प्लीज़ वही फॉलो करिएगा, क्योंकि मेरे को काउंट करने होते हैं तो वो ईजिली काउंट हो जाते हैं। जैसे दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी है केपलर, तो आपको क्या करना है दोस्तों, सेकंड का सी ऐसे टाइप करना है, ठीक है। प्लीज़ ये वाला फॉर्मेट फॉलो करिएगा। जैसे फर्स्ट का आपका ए था तो पहले का ए, ऐसे फॉर्मेट फॉलो करिएगा प्लीज़। इस सीक्वेंस में अगर आप आंसर करेंगे तो ईजिली आपको सिलेक्ट किया जा सकता है आपके हंड्रेड रुपीज़ के, आ, समझ लीजिए छोटे से प्राइस के लिए, क्योंकि जितना मैं अफोर्ड कर सकता हूँ उतना मैं देता हूँ हंड्रेड परसेंट। इससे पहले जो संविधान की वीडियो थी उसमें भी मैंने दिया था दोस्तों, चार बच्चों ने ही कंप्लीट किया था वो टारगेट, बट चारों बच्चों को मैंने डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपीज़ दिए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर बताएगा, सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो ये तो बड़ा ही इजी क्वेश्चन हो गया, मुझे लगता है कि हर एक स्टूडेंट आंसर कर सकता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा एट, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन नंबर फोर है, सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार ग्रहों का सही क्रम क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बता दीजिए।
मेरे प्यारे दोस्तों बढ़ती दूरी के अनुसार पूछा गया है, तो यानी कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल रहेगा। तो देख लीजिए इसमें डी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है भाई, question number D is the right answer. Question number five क्या कहता है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह। तो मेरे प्यारे दोस्तों जो पांचवा क्वेश्चन है आपका, उस पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर होगा शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो मेरे प्यारे दोस्तों सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह आपका कौन सा है? तो सिक्स का राइट आंसर बी हो जाएगा, नेपच्यून, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन नंबर सातवां क्या, क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? सातवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे गर्म ग्रह। मेरे प्यारे दोस्तों आप इस चीज़ को बिल्कुल भी मजाक मत समझिएगा। अगर कोई भी स्टूडेंट, देखिए इसमें 700 क्वेश्चन तो नहीं होने वाले हैं, बट इसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे ना, मैं आज की वीडियो में जितने भी क्वेश्चन करा पाऊंगा आप सभी को अगर उन सभी क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में बता देते हैं, भले ही वो गलत होते हैं चाहे भले ही वो सही होते हैं, मैं आपको हंड्रेड रुपीज़ ट्रांसफ़र करने वाला हूँ। वो कैसे करूँगा दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, यानी कि बुध ग्रह। ठीक है, निम्नलिखित में से सबसे गर्म ग्रह कौन सा दोस्तों? बुध ग्रह है। आठवां क्वेश्चन है, सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना होता है? आठवां क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 6000 डिग्री सेल्सियस, यानी कि C is the right answer. तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नौवां क्या कहता है कि सूर्य के संगठन में सहायक गैस कौन सी है या फिर सहायक गैस है? तो नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो होगा वह आपका होगा बिल्कुल हीलियम एवं हाइड्रोजन। I hope कि आपने यही आंसर लगाया होगा। दसवां क्वेश्चन, बिना उपग्रह वाले ग्रह हैं। स्टार्टिंग के दस क्वेश्चन के आंसर जिन्होंने भी किए हैं एक बार थम्स अप का निशान बना दीजिए। ठीक है, तो एक बार थम्स अप कर दीजिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को भी लाइक जरूर कर दीजिएगा। काफ़ी मेहनत लगेगी दोस्तों, एक एक घंटे से ज़्यादा की वीडियो है। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बुध एवं शुक्र ग्रह, यानी कि यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? इजी क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि हर एक स्टूडेंट आंसर कर देगा। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी, पृथ्वी पर पहुंचने के लिए लगभग दोस्तों आठ मिनट का समय लग जाता है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है? बारहवां क्वेश्चन, तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों बड़ा ही इजी सा आंसर है, चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, यानी कि बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। Question number thirteen, sea of tranquillity कहाँ पर है?
दोस्तों इस थर्टीन क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा चंद्रमा पर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन क्या कहता है, सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो फोर्टीन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, बृहस्पति दोस्तों सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों पंद्रहवा क्वेश्चन क्या कहता है, पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर वायुमंडल पाया जाता है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर होगा, फिफ्टीन का राइट आंसर आपका हो जाएगा मंगल ग्रह पर, ठीक है, यानी कि बी यहाँ पर सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलवा क्या कहता है, नीला ग्रह के नाम से जाना जाता है। इजी क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि सोलहवें क्वेश्चन का आंसर हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में कर देगा, तो फटाफट से आंसर कर दीजिए सिक्सटीन का। सिक्सटीन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर जरा बताइएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं जो भी 149 मिलियन किलोमीटर आंसर लगाया जिन्होंने भी। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है दोस्तों? 149 मिलियन किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है अट्ठारहवां, पृथ्वी पर दिन रात की अवधि कहाँ समान होती है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर मेरे प्यारे दोस्तों 18 का जो राइट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा भूमध्य रेखा पर, यानी कि ए यहाँ पर सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, पृथ्वी पर दिन एवं रात होने का कारण है। उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर, उन्नीसवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी का अपने अक्ष पर घर्षण, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों पृथ्वी का जो घूमने का अपना कक्ष है वो पश्चिम से पूर्व की ओर है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, सूर्य और पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी आ, होती है किस दिन? इक्कीसवें क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा मेरे प्यारे दोस्तों वह आपका हो जाएगा चार जुलाई को, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है कि सूर्य एवं पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी होती है, किस दिन होती है दोस्तों सबसे कम दूरी? बाईसवें का राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा तीन जनवरी को, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से किस तिथि को दिन रात बराबर होते हैं? तेईसवां क्वेश्चन, दोस्तों तेईसवें का राइट आंसर यहाँ पर दिन और रात बराबर होते हैं 21 मार्च और 22 सितंबर को, यानी कि यहाँ पर दोस्तों तेईसवें का जो राइट आंसर होगा वो डी हो जाएगा, ए और C is the right answer. चौबीसवां क्वेश्चन है, चंद्र ग्रहण का कारण कौन सा है? दोस्तों चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए चौबीसवें का जो राइट आंसर होगा, चंद्र ग्रहण का कारण है सूर्य एवं चंद्रमा के बीच पृथ्वी का आना, यानी कि सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण का कारण है। तो यहाँ पर दोस्तों एक और क्वेश्चन बनता है पच्चीसवां, सूर्य एवं चंद्रमा के बीच पृथ्वी का आना, पृथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा आना भी दोस्तों एक कार्य है। तो ये सूर्य ग्रहण का कारण है और वो चंद्रमा ग्रहण का कारण है, दोनों क्वेश्चन अलग-अलग हैं, ध्यान से पढ़िएगा और आंसर करिएगा। अगला क्वेश्चन छब्बीसवां है, मध्य रात्रि का सूर्य कहाँ दिखाई देता है? छब्बीसवां क्वेश्चन दोस्तों, छब्बीसवें का जो राइट आंसर होगा, मध्य रात्रि का सूर्य दोस्तों नॉर्वे में दिखाई देता है, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास है लगभग कितना है, ये आपको बताना है। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी का व्यास दोस्तों लगभग कितना है, तो सत्ताईसवें का राइट आंसर सी हो जाएगा 12,800 किलोमीटर। अट्ठाईसवां है, प्रधान मध्यवर्त रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? अट्ठाईसवें का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अट्ठाईसवें का राइट आंसर ग्रीनविच, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। उनतीसवां क्वेश्चन है कि एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय, समय अंतराल होता है? उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार मिनट, ठीक है। तो ये आपको जरूर याद रखना है दोस्तों, कंफ्यूज नहीं होना है। ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? दोस्तों तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, घटती है, यानी कि बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इकतीसवां क्वेश्चन है, पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। तो पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है। इकतीसवें का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? निकल, यानी कि C is the right answer. पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? बत्तीसवां।
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी की ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? भूपर्टी क्रस्ट, यानी कि राइट आंसर is B, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तैंतीसवें का राइट आंसर बताइएगा, पृथ्वी में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तैंतीसवां दोस्तों पृथ्वी में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन हो गया, यानी कि ऑक्सीजन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, यानी कि D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर स्थल है? तो स्थल दोस्तों 29% पर है, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन कायांतरित चट्टान है? पैंतीसवां क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा संगमरमर, यानी कि right answer is option C. तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। 35 क्वेश्चन हो चुके हैं। छत्तीसवां है, धरातल के जिस स्थान पर सर्वप्रथम भूकंप का अनुभव किया जाता है वह कहलाता है। दोस्तों छत्तीसवें का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, भूकंप अधिकेंद्र, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। सैंतीसवां क्वेश्चन है, विश्व के सर्वाधिक भूकंप निम्न में से किस पेटी में आते हैं? सैंतीसवां क्वेश्चन आपका क्या कहता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा परिप्रशांत महासागरीय पेटी, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। अड़तीसवां क्वेश्चन है, रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा भूकंप की तीव्रता मापी जाती है दोस्तों रिएक्टर स्केल से। अगला क्वेश्चन 39 आता है, भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? 39 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ, यानी कि सी राइट आंसर होने वाला है। चालीसवां क्वेश्चन कहता है कि वह कौन सा महाद्वीप है जहां एक भी ज्वालामुखी नहीं है? मेरे प्यारे दोस्तों अभी तक 40 क्वेश्चन किस किस ने देखे हैं और कितने क्वेश्चन अप्रोक्स आपने सही कर लिए होंगे अंदाजे से बता दीजिएगा, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक बार बताइएगा। और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को हर रोज ऐसी जीके की वीडियोस मिलती रहेंगी। चालीसवें का राइट आंसर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? इकतालीसवें का राइट आंसर हो जाएगा, इकतालीसवें का राइट आंसर दोस्तों इक्वाडोर हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. बयालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है?
तो बयालीसवें का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा बिल्कुल सही है ज्वालामुखी को, यानी कि A is the right answer. दोस्तों 43 तैतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो 43 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 44 है, रॉकीज और एंडीज और एटलस, आल्प्स, हिमालय आदि किस प्रकार के पर्वत हैं? दोस्तों 44 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वलित, यानी कि A is the right answer. 45 है, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है? पैंतालीसवां, पैंतालीसवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल सही Nepal is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। लोयस का पठार है 46, 46 का राइट आंसर हो जाएगा लोयस का पठार है पवनकृत, यानी कि D is the right answer. 47 है, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है? दोस्तों 47 का राइट आंसर हो जाएगा विश्व का सर्वाधिक ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत का पठार, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। 48 है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? दोस्तों 48 का राइट आंसर हो जाएगा फिनलैंड को, यानी कि C is the right answer. 49 है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? दोस्तों 49 का राइट आंसर हो जाएगा सुपीरियर झील, यानी कि A is the right answer, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। पचासवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? पचासवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एंजिला जलप्रपात, यानी कि option C is the right answer. इक्यावनवा क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है, यानी कि ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। 52 है, विश्व का सबसे गहरा गर्त मैरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? 52 दोस्तों 52 का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ये भी प्रशांत महासागर में है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों 53 है, पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल भंडार का विस्तार है?
53 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 71% पर, यानी कि C is the right answer. Question number 54 है, समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सोडियम क्लोराइड, यानी कि B is the right answer. Question number 55 क्या कहता है, सबसे लवणीय सागर कौन सा है? 55 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा मर्थ सागर, यानी कि D is the right answer. Question number 56 कहता है कि पाक जलसंधि किन दो देशों को अलग करती है? 56 56 का राइट आंसर दोस्तों भारत एवं श्रीलंका, यानी कि बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। 57 है, भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? 57 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जिब्राल्टर, यानी कि D is the right answer. तो यह आपको याद रखना है। 58 है, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? 58 दोस्तों पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत एवं अटलांटिक महासागरों को जोड़ती है, यानी कि B is the right answer. ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 59 है, स्वेज नहर जोड़ती है। 59 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा स्वेज नहर जोड़ती है भूमध्य सागर को लाल सागर से, यानी कि C is the right right answer. साठवां क्वेश्चन है, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलाती है? बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से मिलाती है। दोस्तों 60 का राइट आंसर हो जाएगा कौन सी नहर? तो ये आपकी हो जाएगी कील नहर, यानी कि right answer is option A. 61 कहता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, ये आपको याद रखना है। 62 का आ जाता है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ आता है? 62 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा फंडी की खाड़ी में, यानी कि B is the right answer. ज्वार भाटा की उत्पत्ति में किसका प्रभाव अधिक होता है? 63 राइट आंसर दोस्तों चंद्रमा हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. Question number 64 है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है?
64 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा नर्मदा। 65 है, किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है? दोस्तों मिस्र की सभ्यता को कहा जाता है, यानी कि राइट आंसर is D, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 66 है, वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व कौन सा है? 66 का राइट आंसर हो जाएगा जलवाष्प, यानी कि D is the right answer. 67 है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस विद्यमान है? 67 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नाइट्रोजन, यानी कि B is the right answer. 68 है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? 68 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि C is the right answer. Question number 69 है, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्न में से किसमें अधिक होता है? दोस्तों 69 का राइट आंसर हो जाएगा डी, समताप मंडल में, यानी कि D is the right answer. सत्तरवा क्वेश्चन है दोस्तों, ओजोन परत कहाँ अवस्थित है? दोस्तों 70 का राइट आंसर हो जाएगा, ये भी समताप मंडल में रहने वाला है, यानी कि right answer is C. 71 है, वायु दाब में अचानक आने वाली कमी किस परिघटना की सूचक है? तो 71 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों स्वच्छ मौसम, यानी कि A is the right answer. 72 है, वायु दाब को किस यंत्र से मापा जाता है? 72 का सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों बैरोमीटर, यानी कि A is the right answer. 73 है, डोलड्रम पेटी यानी कि शांत पेटी का विस्तार कहाँ पाया जाता है? 73 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि यहाँ पर सही आंसर डी हो जाएगा। चीकता साढ़ा पवने कहाँ प्रभावित होती है? तो 74 का राइट आंसर दोस्तों आपका 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के पास, यानी कि B is the right answer. 75 है, आल्प्स पर्वत के उत्तरी भाग में बहने वाली उष्ण शुष्क स्थानीय हवाओं को क्या कहा जाता है?
75 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा फान, यानी कि right answer is A. 76 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 76 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। 77 का राइट आंसर बताएगा, प्रति चक्रवात की विशेषता है। 77 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा स्वच्छ आकाश, यानी कि D is the right answer. 78 है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक विनाशकारी होता है? 78 का राइट आंसर हो जाएगा टोर्नेडो, यानी कि B is the right answer. 79 दोस्तों बताइएगा कि किस मेघ से अत्यधिक वर्षा होती है? 79 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, सी राइट आंसर होने वाला है। 80 क्वेश्चन है, संसार की अधिकतम वर्षा निम्नलिखित में से किस रूप में होती है? दोस्तों 80वां क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा परिवर्तकृत, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ए। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में साल भर वर्षा होती है? 81, 81 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा भूमध्य रेखीय is the right answer. 82 है, समान वर्षा की मात्रा वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? 82 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा isohyet is the right answer. 83 है, वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र है। 83 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, हाइग्रोमीटर। 84 है, ओजोन परत पृथ्वी के लोगों की रक्षा करती है। तो 84 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सूर्य से निकलने वाली पैराबैंगनी किरणों से, यानी कि D is the right answer. 85 है, चीन सागर में आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात को क्या नाम दिया गया है? 85 का दोस्तों सही उत्तर होगा A, typhoon is the right answer. Question number 86 है, विश्व का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक देश कौन सा है?
86 का राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि चीन is the right answer. 87 है, विश्व में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? 87 का राइट आंसर हो जाएगा बी, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों भारत में। 88 है, ब्राजील किसका प्रमुख उत्पादक है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर कॉफी हो जाएगा। ठीक है, ब्राजील प्रमुख उत्पादक है कॉफी का। निम्नलिखित में से 89 है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह कॉफी पतन के नाम से जाना जाता है? 89 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी, सेंटोस, यानी कि B is the right answer. विश्व में चाय का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में किया जाता है? 90 का क्वेश्चन का आंसर बताएगा दोस्तों। विश्व में चाय का जो सर्वाधिक उत्पादन होता है वो चीन में होता है, यानी कि B is the right answer. Question number 91 है, विश्व में प्राकृतिक रबर का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? 91 91 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड, यानी कि D is the right answer. Question number 92 है, विश्व में कृत्रिम रबर का सबसे बड़ा उत्पादक है। दोस्तों 92 का राइट आंसर हो जाएगा यूएसए, यानी कि A is the right answer. 93 है, दूध उत्पाद में किस देश का प्रथम स्थान है? 93 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, भारत का। 94 है, निम्नलिखित में से किसे हरित क्रांति का जन्मदाता कहा जाता है? 94 का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। 95 है, सेरीकल्चर का संबंध है। 95 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा रेशम कीट से। दोस्तों 96 है, व्यापारिक स्तर पर कि, आ, किया जाने वाला विभिन्न प्रकार के फलों का उत्पादन कहलाता है। 96 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा हॉर्टिकल्चर, यानी कि B is the right answer. 97 है, विश्व का प्रमुख मत्स्य क्षेत्र ग्रांड बैंक कहाँ स्थित है? 97 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अटलांटिक महासागर में, यानी कि D is the right answer.
स्वच्छ जल की मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? 96, सॉरी 98, 98 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी, चीन। चले, विश्व में सर्वाधिक सोने का उत्पादन किस देश में किया जाता है? 99, तो ए राइट आंसर हो जाएगा चीन में। 100 क्वेश्चन का दोस्तों आंसर है विश्व का कौन सा देश टिन का सर्वाधिक उत्पादन करता है? दोस्तों 100 का राइट आंसर हो जाएगा ए, इसका भी राइट आंसर दोस्तों चीन हो जाएगा। 101 का राइट आंसर है चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश। चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश दोस्तों पेरू है, यानी कि C is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 102 है विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन सा है? दोस्तों 102 का राइट आंसर हो जाएगा A right answer, Canada is the right answer. विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? 103 राइट आंसर दोस्तों जर्मनी हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. 104 है विश्व का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश कौन सा है? 104 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल चीन हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. 105 है संसार की सबसे महत्वपूर्ण जहरीली नहर कौन सी है? 105 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ए राइट आंसर, यानी कि सुएज नहर is the right answer. Pygmy जनजाति निवासी है 106 कांगो की, यानी कि right answer is option A. 107 है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 107 का दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा। 108 है जुलू जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों 108वें का जो राइट आंसर होगा that is option C, दक्षिण अफ्रीका में। 109 है युर्त किस जनजाति का घर है? 109 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी, किर्गी, किर्गिज का, यानी कि D is the right answer. Question number 110 है कौन सा देश पहले श्याम के नाम से जाना जाता था?
दोस्तों श्याम के नाम से पहले कौन सा देश जाना जाता था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड, ए राइट आंसर होगा। एक सौ ग्यारहवां है, किस देश का प्राचीन नाम पर्सिया है? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। एक सौ ग्यारहवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ईरान का नाम दोस्तों पर्सिया है। एक सौ बारहवां है, निम्नलिखित में से किसे पूर्व का मोती के नाम से जाना जाता है? एक सौ बारहवें का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? श्रीलंका, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ तेरहवां है, किस देश को सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरहवें का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा लाओस। ठीक है, सफ़ेद हाथियों की भूमि कहा जाता है दोस्तों। उगते सूर्य का देश किसे, निम्न में से किसे कहा जाता है? 114 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जापान को। कंगारुओं का देश किसे कहा जाता है? 115 ऑस्ट्रेलिया दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। 116 है, सात पहाड़ियों का नगर किसे कहा जाता है? 116 का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, रोम को कहा जाता है। 117 फॉरबिडन सिटी के नाम से कौन सा आ, कौन जाना जाता है? फॉरबिडन सिटी के नाम से दोस्तों 117 का राइट आंसर बी हो जाएगा, लासा को। बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? 118वें का दोस्तों राइट आंसर टिग्रिस, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। 119वां है, लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों 119वें का राइट आंसर बी हो जाएगा, Thames is the right answer. 120वां है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? दोस्तों 120वें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, गंगा ब्रह्मपुत्र नदी का डेल्टा। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी है 121। दोस्तों राइट आंसर राइन हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. 122वां है, विश्व का सबसे बड़ा पार्क कहाँ अवस्थित है? 122वां।
दोस्तों वुड बफेलो नेशनल पार्क जो कि कनाडा में है, तो 122वें का राइट आंसर बी हो जाएगा। 123वें का आंसर बताएगा, सवाना घास का मैदान कहाँ पाया जाता है? 123वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि Africa is the right answer. 124वां है, वेल्ड घास का मैदान कहाँ पाया जाता है? 124वें का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा दक्षिणी अफ्रीका, यानी कि B is the right answer. 125वां है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो 125वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि भारत, स्टेपीज भारत सम्मिलित नहीं है पूछा गया है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? 126वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया, यानी कि C is the right answer. 127वां है, चक्रवात के केंद्र में होता है। 127वें का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा निम्न दाब, यानी कि A is the right answer. 128वां है, पेट्रोलियम एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? 128वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अवसादी चट्टानों में, यानी कि B is the right answer. 129वां है, विश्व में रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? 129 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व में रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन, यानी कि D is the right answer. Question number 130 है, मानचित्र पर वायु दाब की समान स्थिति दर्शाने वाली रेखाएं क्या कहलाती है? 130वें का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? आइसोबार, यानी कि B is the right answer. 131वां है, भारत का क्षेत्रफल संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 131वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 2.42%, यानी कि A is the right answer. Question number 132वां है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान कौन सा है? 132वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सातवां स्थान है भारत का। क्वेश्चन है 133वां, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? 133वें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा C is the right answer, 15,200 kilometre. 134वां है, द्वीपों सहित भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है?
एक सौ चौंतीसवें का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वो सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट फाइव किलोमीटर, यानी कि राइट आंसर is D. एक सौ पैंतीसवां है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? एक सौ पैंतीसवें का आंसर, राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर बी हो जाएगा, एट राज्यों से होकर गुजरती है। एक सौ तेईसवां है, सवाना घास का मैदान कहाँ पाया जाता है? एक सौ तेईसवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर अफ्रीका में, यानी कि C is the right answer. एक सौ चौबीसवां है, वेल्ड घास का मैदान कहाँ पाया जाता है? एक सौ चौबीसवें का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका में। एक सौ पच्चीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? एक सौ पच्चीसवें का राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर डी हो जाएगा, ये तो हो चुका है यार। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप एक सौ छब्बीसवां इंडोनेशिया हो जाएगा, ये भी हो चुका है। वो दोस्तों छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, क्वेश्चन रिपीट हो गए थे 135 के बाद में वो दो तीन क्वेश्चन छोड़ दीजिएगा। 136 पे आ जाते हैं। भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच समय में अंतर है, तो एक सौ छत्तीसवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा साढ़े पाँच घंटे का, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ सैंतीसवां क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय आधारित है। एक सौ सैंतीसवें का राइट आंसर दोस्तों आपका सी हो जाएगा, ठीक है। भारतीय राज्यों में किस राज्य की सबसे अधिक लंबी तटरेखा है? 138, 138 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, गुजरात की। 139 है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। 139 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, यानी कि B is the right answer. एक सौ चालीसवां का राइट आंसर है दोस्तों, भारत की प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से कितने आ, समुद्री मील दूर तक है? एक सौ चालीसवें का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 12 मील तक। एक सौ इकतालीसवां क्वेश्चन है आपका, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है?
देखिए इन सभी में अगर मैं बात करूं उड़ीसा राज्य से होकर नहीं गुजरती है दोस्तों। भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? एक सौ बयालीसवें का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यानी कि C is the right answer. 143 का राइट आंसर बताएगा दक्कन पास अवस्थित है। 143 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान, यानी कि right answer is option C. 144 है दक्षिण द्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार हुई है? 144 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा प्रवाल उत्पत्ति से, यानी कि C is the right answer. 145 है आ, भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप हैं। 145 का राइट आंसर दोस्तों बैरन एवं नारकोंडम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करती है? 146 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन है भारत का अन्य आर्थिक क्षेत्र का विस्तार है। 147 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी 200 समुद्री मील तक। भारत का सर्वाधिक पर्वत शिखर है। 148 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गॉडविन ऑस्टिन, यानी कि A is the right answer. 149 है भारत में हिमालय श्रेणी का सर्वोच्च शिखर कंचनजंगा किस राज्य में स्थित है? 149 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी सिक्किम में। 150वें का राइट आंसर है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो 150 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी, ये आपको याद रखना है। एक सौ इक्यावनवे का राइट आंसर बताएगा हिमालय पर्वत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। एक सौ इक्यावन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सियाचिन, यानी कि B is the right answer. एक सौ बावनवा है असम हिमालय का विस्तार है। एक सौ बावनवे का राइट आंसर दोस्तों आपका तीस्ता एवं दिहांग नदी के बीच, यानी कि C is the right answer. 153 है हिमालय में हिमरेखा निम्न में से मध्य होती है।
153 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 4500 से 6000 मीटर, यानी कि D is the right answer. 154 है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? 154 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा के टू, यानी कि गॉडविन ऑस्टिन। 155 है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे पुरानी है? तो 155 दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी, ये आपको याद रखना है, Aravalli is the right answer. निम्नलिखित में से अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। 156 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, Aravalli is the right answer इसका भी। 157 है, निम्नलिखित में से ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है। 157 का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा, नीलगिरी। 158 है, थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट दर्रे अवस्थित हैं। 158 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी घाट में, यानी कि D is the right answer. 159 है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? 159, तो 159 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ए, गंगा। 160 है दोस्तों, अलकनंदा एवं भागीरथी नदियां किस स्थान पर आपस में मिलकर गंगा नदी का नाम पाती है? तो 160 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा देवप्रयाग, यानी कि B is the right answer. 161 का राइट आंसर बताएगा, सोन नदी कहाँ से निकलती है? 161 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अमरकंटक पहाड़ी से, यानी कि C is the right answer. 162 है, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? 162 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ये सभी, यानी कि D is the right answer. 163 है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है? 163 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कोसी, यानी कि C is the right answer. विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली अवस्थित है। 164 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी में, यानी कि B is the right answer. एक सौ पैंसठवां है, किस नदी को वर, वरद गंगा के नाम से जाना जाता है? एक सौ पैंसठ, वन सिक्सटी फाइव।
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर B, Godavari is the right answer. Godavari नदी का उद्गम स्थान है 166। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा A, Kaveri is the right answer. Sorry sorry Godavari नदी का उद्गम स्थान आ, पूछा है ना, तो 166 का राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मगिरी पहाड़ी, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? 167 167 का दोस्तों राइट आंसर नर्मदा होगा, यानी कि C is the right answer. 168 होगा सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? 168 का दोस्तों जो राइट आंसर होगा वह आपका सी होगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी सुंदरवन का डेल्टा बनाती है। दोस्तों 169 है ब्राह्मणी किसकी सहायक नदी है? तो 169 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा महानदी की, यानी कि D is the right answer. 170 बताएगा कावेरी नदी गिरती है। 170 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ए, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में। 171 बताइएगा दोस्तों पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। 171 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है ये सभी, ठीक है, नर्मदा, ताप्ती, साब, साबरमती। 172 है दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? 172 172 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गोदावरी, यानी कि B is the right answer. 173 है जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? 173 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो स्वर्ण रेखा पर, यानी कि दोस्तों यहाँ पर 173 का ए राइट आंसर हो जाएगा। 174 किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? 174 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी को। 175 है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 175 दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, ये आपको याद रखना है। 176 है हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? 176 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, महानदी पर। 177 क्वेश्चन का आंसर बताएगा गांधी सागर, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है?
177 का दोस्तों राइट आंसर हो, हो जाएगा चंबल नदी पर। 178 का आंसर बताएगा अलमाटी बाँध किस नदी पर बना है? 178 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा नदी पर, यानी कि D is the right answer. 179 बताएगा लोनार झील किस राज्य में स्थित है? 179, 179 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, यानी कि A is the right answer. 180 है भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? 180 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका B Wular is the right answer. 181 का राइट आंसर बताएगा टिहरी बाँध परियोजना में निर्मित जलाशय का नाम है। 181 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल स्वामी रामतीर्थ सागर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा 181 का। 182 है सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? 182 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा पर, यानी कि A is the right answer. 183 है दोस्तों बगलीहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना किस नदी पर की जा रही है? 183, 183 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि चेनाब पर। 184 है राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वनों का आवरण आवश्यक है? 184, 184 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 33%, यानी कि C is the right answer. 185 है देश में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस राज्य में है? 185 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि A is the right answer. 186 बताएगा कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? 186 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका मिजोरम। 187 है दोस्तों किस राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र के सबसे कम भाग पर वनों का विस्तार पाया जाता है? 187 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका हरियाणा, यानी कि D is the right answer. 188 है दोस्तों फूलों की घाटी स्थित है। 188 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका, अ, फूलों की घाटी स्थित है सी, यानी कि उत्तराखंड में। दोस्तों 189 है दलदली अवस्था ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन को क्या कहा जाता है? 189, तो 189 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मैंग्रोव वन उनको कहा जाता है, यानी कि ए यहाँ पर सही उत्तर बन जाएगा। आ, 190 का आंसर बताएगा सुंदरी वृक्ष कहाँ बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं?
दोस्तों 190 का राइट आंसर हो जाएगा आपका गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर, यानी कि बी राइट आंसर होगा। 191 का दोस्तों आंसर बताएगा शांत घाटी साइलेंट वैली कहाँ अवस्थित है? 191 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, केरल में साइलेंट वैली अवस्थित है। 192 है दोस्तों, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य दोस्तों आपका कर्नाटक है, यानी कि C is the right answer. 193 है, उष्णकटिबंधीय आदर्श सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? 193 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा प्रायद्वीपीय पठार, यानी कि D is the right answer. 194 है, देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाने वाले वन, तो 194 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? उष्णा सॉरी हाँ उष्णा उष्ण पतझड़ वन, यानी कि right answer is option C. एक सौ पिचानवे का राइट आंसर बताएगा, निम्नलिखित में से किस सॉरी किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? 195 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। भारत का कौन सा राज्य तेंदुए पत्तों का मुख्य उत्पादक है? भारत का कौन सा राज्य तेंदु पत्ते का मुख्य उत्पादक है? 196 right answer is option B Madhya Pradesh. Ghana पक्षी बिहार किस राज्य में स्थित है? 197 दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, यानी कि C is the right answer. 198 एशियाई शेरों के शेरों के लिए प्रसिद्ध गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? 198 दोस्तों राइट आंसर गुजरात हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. 199 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 199 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा। आपका 200 का क्वेश्चन का आंसर बताएगा दोस्तों, भारतीय गैंडे कहाँ पाए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, काजीरंगा अभ्यारण्य में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 201, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है?
201 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि Haryana is the right answer. 202 निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथ, हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? 202 is the right answer, Periyar यानी कि ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। 203 नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? 203 का राइट आंसर गुजरात हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. 204 Bharat के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? 204 का राइट आंसर जलोढ़ मिट्टी, ए राइट आंसर हो जाएगा। नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? 205 दोस्तों नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर नाम से जाना जाता है, यानी कि C is the right answer. 206 Ganga के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। दोस्तों 206 का राइट आंसर बांगर हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. 207 कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है? राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी होती है। रेगुड नाम है, आपको बताना है कौन सी मिट्टी का। 208 काली मिट्टी का, यानी कि B is the right answer. 209 किस मिट्टी के कृषि के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? 209 का राइट आंसर काली मिट्टी हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. 210 laterite मिट्टी की प्रधानता है। 210 का राइट आंसर मालाबार तटीय प्रदेश में, यानी कि right answer is option A. 211 धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है। 211 का राइट आंसर जलोढ़ मिट्टी, यानी कि D is the right answer. 212 लाल मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। 212 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। 213 मृदा अप, अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? 213 का दोस्तों राइट आंसर वन रोपण द्वारा, यानी कि C is the right answer. 214 Bharat के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार है?
214 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी का, यानी कि B is the right answer. 215 काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। 215 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, यानी कि ये सभी। 216 है, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? 216 का राइट आंसर सी हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय मानसून, यानी कि C is the right answer. 217 Bharat में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है। 217 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, जैसलमेर, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा। 218 ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिम भारत में चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवाओं को कहा जाता है। 218 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, कहा जाता है लू। 219 जाड़े के दिनों के उत, के उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी भागों में किस कारण से वर्षा होती है? 219 राइट आंसर दोस्तों पश्चिमी विक्षोभ से, ठीक है, यानी कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से, राइट आंसर is B. 220 का आंसर बताइएगा, भारत में अधिकांश वर्षा होती है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून से। तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण, राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा उत्तर पूर्वी मानसून। 222 भारत में सर्वाधिक वर्षा पाने वाला स्थान है। मास, मासिनराम, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। 223 भारत में सबसे कम वर्षा का स्थान है। 223 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ले, यानी कि C is the right answer. 224 है मैंग्रोव वर्षा, यानी कि आर्म वर्षा है। तो 224 का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, मानसून से पूर्व पश्चिम तटीय प्रदेश में होने वाली वर्षा। ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? 225 225 का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा, पश्चिम बंगाल। 226 दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वप्रथम प्रवेश करती है?
226 का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, केरल। 227 दिल्ली में अधिक वार्षिक ताप, तापांतर का कारण है। 227 का राइट आंसर हो जाएगा सी, समुद्र से अधिक दूरी। 228 निम्नलिखित में से कहाँ महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है? 228 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, दिल्ली में। 229 एल नीनो के बारे में कौन सा कथन सत्य है? 229 का राइट आंसर उपरोक्त सभी, यानी कि right answer is option D. 230 monsoon निर्वर्तन से पहले अधिक वर्षा कहाँ होती है? 230 का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, चेन्नई। 231 भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है। 231 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, पश्चिम बंगाल। 232 भारत की सर्वाधिक भूमि में कौन सी फसल उगाई जाती है? 232 का राइट आंसर दोस्तों धान हो जाएगा। 233 निम्नलिखित में से रबी की फसल कौन सी होती है? 233 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, ये सभी रबी की फसल है दोस्तों। 234 निम्नलिखित में खरीफ की फसल कौन सी है? 234 का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? ये सभी, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। 235 भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य है। 235 का राइट आंसर दोस्तों गुजरात हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. 236 Bharat का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य है। 236 का राइट आंसर दोस्तों उत्तर प्रदेश हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. 237 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ पे 237 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 238 डी राइट आंसर हो जाएगा। 239 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है?
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा डी। 240 किस फसल की बुआई तथा कटाई के बीच सर्वाधिक अंतराल पाया जाता है? 240 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गन्ना, बी राइट आंसर होगा। 241 ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, तो ऑपरेशन फ्लड का संबंध है दोस्तों दूध उत्पादन से, यानी कि राइट आंसर ये ऑप्शन है। 242 भारत में हरित क्रांति से जुड़े वैज्ञानिक हैं। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथ, यानी कि C is the right answer. 243 दूध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? 243 का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा प्रथम। 244 गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है, तो 244 का राइट आंसर हो जाएगा आपका अंकलेश्वर, यानी कि B is the right answer. 245 Singh भूमि या झारखंड किसके लिए प्रसिद्ध है? तो 245 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा लोहा के लिए। 246 कुरदेशमुख लोह खनिज परियोजना किस राज्य में स्थित है? 246 का राइट आंसर दोस्तों कर्नाटक हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. 247 Bharat में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं। 247 का राइट आंसर दोस्तों झारखंड में, यानी कि C is the right answer. 248 Bharat में खनिज तेल का उत्पादन सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ किया गया था? 248 का दोस्तों राइट आंसर डिगबोई हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. 249 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? 249 का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? 250 तो यहाँ पर बी दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा तांबे के लिए। दोस्तों 251 बैलाडीला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो लोहो एस के लिए, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। 252 निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा।
253 भारत में सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना है, तो राइट आंसर जामनगर हो जाएगा। 254 पिंपरी संबंधित है। 254 का दोस्तों राइट आंसर पेंसिलिन उद्योग यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। 255 भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट शहर स्थापित किया गया। 255 का दोस्तों राइट आंसर जमशेदपुर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. 256 Punjab में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? 256 का राइट आंसर दोस्तों लुधियाना हो जाएगा। 257 रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? 257 का राइट आंसर सूती वस्त्र उद्योग यानी कि C is the right answer. 258 Netaji Subhash Chandra Bose हवाई अड्डा कहाँ है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा दोस्तों 258 का राइट आंसर बी हो जाएगा, कोलकाता में। प्रथम संपर्क क्रांति ट्रेन चली है। टू फिफ्टी नाइन का राइट आंसर दोस्तों दिल्ली चेन्नई हो जाएगा। 260 निम्नलिखित में से कौन सी रेलगाड़ी देश के सबसे लंबे रे, रेल मार्ग पर चलती है? 260 का दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा, जम्मू तवी कन्याकुमारी एक्सप्रेस। 261 निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन एक मुक्त व्यापार क्षेत्र है? कांडला दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. 262 Bharat के पूर्वी तट पर प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? 262 का राइट आंसर दोस्तों चेन्नई यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। 263 स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? 263 का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, सड़क परिवहन से। 264 हिमालय पर्वत श्रेणी का सबसे नवीन भाग है। 264 का राइट, राइट आंसर दोस्तों बाह्य हिमालय यानी कि C is the right answer. 265 कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? 265 का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, कर्क रेखा।
266 भारत का कौन सा भू आकृतिक प्रदेश प्राचीनतम है? 266 का दोस्तों राइट आंसर प्रायद्वीपीय पठार यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। 267 हैदराबाद का जुड़वा नगर है। 267 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा, सिकंदराबाद। भारत का एकमात्र शक्ति मरुस्थल है। 268 268 का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा लद्दाख। 269 पाकिस्तान की सीमा से लगे भारतीय राज्य कौन कौन से हैं? 269 का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर। 270 भारत के सबसे दक्षिण भाग में कौन सी पहाड़ी स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कार्डमम यानी कि A sorry B is the right answer. Garo Khasi और जनजाति पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? दो सौ इकहत्तर राइट आंसर दोस्तों मेघालय में हो जाएगा, ये मेघालय में है। खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? टू सेवेंटी टू तो खैबर दर्रा कहाँ स्थित है दोस्तों? पाकिस्तान में, यानी कि C is the right answer. दो सौ तिहत्तर निम्न में से किसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? दो सौ तिहत्तर का राइट आंसर दोस्तों कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। दो सौ चौहत्तर निम्नलिखित में से रिफ्ट वैली से होकर बहने वाली नदी है। दो सौ चौहत्तर का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा नर्मदा। दो सौ पिचहत्तर नदियों को आपस में जोड़ने का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया था? दो सौ पिचहत्तर का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? 276 276 का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा झेलम। 277 तो उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा इसका सिप्रा, यानी कि right answer is B. Maithon Balpahari एक तिल, तिलिया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? 278 right answer is A बराबर, यानी कि A is the right answer. Bharat की प्रसिद्ध लेंगुन झील है। 279 राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चिल्का झील। 280 है ककोलत जलप्रपात बिहार के किस राज्य में है?
280 का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा। काकरापारा राज परियोजना किस नदी से संबंधित है? 281 तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ताप्ती नदी से, यानी कि A is the right answer. 282 Sardar Sarovar परियोजना किस राज्य में निर्माण अधीन है? 282 का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा गुजरात। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण है। तो पूर्वी विक्षोभ यानी कि वेस्टर्न ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सी राइट आंसर। 284 का आंसर बताएगा मानसून किस भाषा का शब्द है? ये दोस्तों अरबी भाषा का शब्द है, ए राइट आंसर होगा। 285 राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ स्थित है? 285 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि Nagpur is the right answer. 287 Bharat में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा 286 का राइट आंसर पतझड़ वन, यानी कि राइट आंसर is option है। 287 भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा जिम कॉर्बेट, जो कि उत्तराखंड में है, राइट आंसर डी हो जाएगा। टू एट टू एट्टी एट है, किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के विखंडन से हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों काली। 289 किस मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की अधिकता होती है? 289 का राइट आंसर इसमें भी दोस्तों राइट आंसर काली मिट्टी हो जाएगा। 290 सर्वाधिक जूट का उत्पादन कहाँ होता है? तो सर्वाधिक जूट का जो उत्पादन होता है दोस्तों वो पश्चिम बंगाल में होता है, यानी कि B is the right answer. 291 है, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र है। तो राइट आंसर दोस्तों तारापुर हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. 292 है, भारत में पाया जाने वाला अधिकांश लौह अयस्क किस प्रकार का है? हेमेटाइट दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। 293 है, बिहार में तेल शोधक कारखाना है।
बैरोनी में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। 294 है, देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र है, तो ये नीलगिरी हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर। 295 है, भारत का पिट्सबर्ग किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जमशेदपुर को कहा जाता है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। 296 है, पर्वतों की रानी किसे कहा जाता है? 296 का राइट आंसर मैसूरी हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. 297 Munda कहाँ की जनजाति है? 297 का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ठीक है, झारखंड की, यानी कि B is the right answer. 298 दोस्तों खासी जनजाति किस राज्य में निवास करती है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सी मेघालय में। इसमें 300 क्वेश्चन थे शायद, और ये दो क्वेश्चन कम है, यानी कि पूरे 300 ही होंगे दोस्तों, कहीं एक दो क्वेश्चन का जो नंबर है वो रिपीट हो गया होगा। अब आप सबसे पहले तो ये बताइए कितने सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने ये सेशन पूरा देखा है। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने यहाँ तक सेशन देखा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा सर मैंने ये सेशन पूरा एंड तक देखा है। अब दूसरा नंबर उनका आता है जिन्होंने पूरे क्वेश्चन के आंसर किए हैं, यानी कि जिन्होंने पूरे 300 क्वेश्चन के आंसर किए हैं, वो अब कैसे अपना प्राइस जो 100 रुपीज़ मैंने स्टार्टिंग में बोला था उसे कैसे लेंगे। दोस्तों इसके लिए एक तो ये सारी कंडीशन फुलफिल कर लेना, चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, वीडियो लाइक कर देनी चाहिए और अपने दोस्तों के ग्रुप में कहीं ना कहीं एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। बेल आइकन को भी ऑन कर लेना और ये हंड्रेड रुपीज़ आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे दोस्तों अगर आपने यहाँ तक की वीडियो पूरी देख ली है तो। आप Telegram पे जाइएगा, ओनली जी के ट्विटर पे, वहाँ पे जाके मैसेज डाल देना, फिर मैं आपसे खुद ही कॉन्टैक्ट कर लूँगा। बस मैसेज डाल देना कि सर मैंने पूरे कमेंट किए हैं और आपको तीन चार घंटों के अंदर अंदर वो हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएंगे अगर आपने सारी चीज़ें फुलफिल की हैं। अगर आप नए बच्चे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो सभी कर लीजिए। वीडियो में काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें। और ऐसे ही मैं बहुत सारे गिफ्ट प्राइजेज लेके आता रहता हूँ। अभी एक संविधान की वीडियो थी जिसमें मैंने 300 क्वेश्चन कराए थे, उस वीडियो में काफ़ी सारे बच्चों ने डेढ़ सौ रुपये जीते हैं क्योंकि उसका प्राइस मैंने 150 रखा था, ठीक है ना। उसमें काफ़ी बच्चों को मैंने ट्रांसफ़र किया दोस्तों। बिल्कुल भी मैं मतलब ये चीज़ गारंटी के साथ में बोलता हूँ, अगर मैंने एक चीज़ बोल दी तो 100% आपको मिलेगी। तो अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं और इस चैनल पर बने हुए हैं तो आपको कभी ना कभी ये प्राइज़ जीतने का मौका मिल जाएगा। पढ़िए भी, सीखिए भी और कभी ना कभी प्राइज़ भी आपको मिल ही जाएगा। अगर अब की बार नहीं मिला तो नेक्स्ट टाइम मिल जाएगा, ठीक है। बट अगर आपने सारी कंडीशन फुलफिल किया दोस्तों 100% मिलेगा, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care everyone.